दोस्तों आप सभी का स्वागत है Aman Techs यूट्यूब चैनल में। दोस्तों स्पर्श पोर्टल पे आप अपना Life Certificate डिजिटल तरीके से भी कर सकते हैं एंड मैनुअल तरीके से भी कर सकते हैं। और अगर आपने अपना डिजिटल तरीके से ऑनलाइन अपना Life Certificate submit किया है तो आप उसका Status कैसे check कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों जैसा कि अगर आपने जीवन प्रमाण एप्लीकेशन को अपने Mobile में डाउनलोड करके जीवन प्रमाण एप्लीकेशन से ऑनलाइन अपना Life Certificate submit किया है, then उसके बाद किस तरीके से जो है आप उसका Status check कर सकते हैं, तो चलिए वो जानते हैं। एंड कैसे आप अपना Life Certificate डाउनलोड कर सकते हैं वो भी इस वीडियो में आप सीख जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, जब आप अपना Life Certificate जीवन प्रमाण एप्लीकेशन से submit कर देते हैं, उसके बाद जो है आपको लास्ट में वहाँ पे एक प्रमाण आईडी मिल जाती है। उस प्रमाण आईडी को आपको अपने पास नोट करके रखना होता है। एंड उसके बाद जो है उस प्रमाण आईडी से आप अपने Life Certificate का Status कैसे check कर सकते हैं, तो उसके लिए जो है आपको यहाँ पे अपने Mobile में गूगल में सर्च करना है जीवन प्रमाण Status. जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने फर्स्ट लिंक आ जाएगा जीवन प्रमाण dot G O V dot in की साइट का। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के साथ ही यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे जो है आप अपनी प्रमाण आईडी एंटर करेंगे एंड उसके बाद जो है आपको नीचे कैप्चा कोड देखने को मिलेगा। वो captcha code same to same आपको नीचे वाले बॉक्स में एंटर करना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पे ओटीपी एंटर करने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपके रजिस्टर्ड Mobile नंबर पे जो है एक ओटीपी गया होगा। जो भी आपने अपना Mobile नंबर अपडेट करवाया होगा स्पर्श पोर्टल पे, उस पे जो ओटीपी आएगा वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंड उसके बाद आपको लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे जो है आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे एंड उसके बाद आपको आपका Life Certificate देखने को मिल जाएगा एंड ऊपर आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन भी मिल जाएगा। सिंपल आप क्लिक here के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना Life Certificate डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों Life Certificate जैसे ही आपके Mobile में डाउनलोड हो जाएगा, उसके बाद आपके Life Certificate में जो भी डिटेल्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका name, Aadhaar number, date of birth, mobile number and आपका फ़ोटो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है यहाँ पे नीचे नोट। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा your digital life certificate has been successfully accepted by Sparsh PCDA pensions Allahabad, Sparsh PCDA pension Allahabad. तो दोस्तों यहाँ पे हमारा Life Certificate सक्सेसफुली submit हो चुका है, एक्सेप्ट हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है your digitally life certificate has been successfully accepted by bank, तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपका स्पर्श पोर्टल पे डेटा जो है वो माइग्रेट हो चुका है, आपको यूज़र नेम एंड पासवर्ड भी मिल चुका है, तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपना Life Certificate जो है वो आपको स्पर्श पीसीडीए पेंशन इलाहाबाद को ही यहाँ पे submit करवाना है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा कि Life Certificate आप जीवन प्रमाण की साइट से कैसे आप Status check कर सकते हैं और यहाँ पे डाउनलोड करके अपने पास भी रख सकते हैं।
दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि स्पर्श की ऑफिशियल साइट पे आने के बाद आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं अपना Life Certificate Approved हुआ है या फिर अप्रूव्ड नहीं हुआ है, एंड उसी के साथ आप अपना Life Certificate भी वहां से भी डाउनलोड कर पाएंगे। दोस्तों, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आई बटन में वो वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आगे भी ऐसे वीडियोज़ देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।